हेलो फ्रेंड्स, namskar ji, मैं हूँ सिमरन और आप सभी देख रहे हैं MYLITTLEGARDEN। तो कैसे हैं आप सभी और किस तरह से चल रही है आपकी गार्डनिंग? और ये रही छोटी सी झलकी मेरे टेरेस गार्डन की। तो एक बहुत ही प्यारा प्यारा सा फूल खिला है। ये देखिए, ये है बर्ड ऑफ पैराडाइज का। ये फूल बहुत बहुत खूबसूरत है और ये पहली बार मेरे गार्डन में आया है और ये फूल 14 मार्च से खिल रहा है। रोज़ाना इसमें से एक एक ये जो पेटल जैसा आप देख रहे हैं, जैसे चिड़िया का कोई, चिड़िया के कोई पंख होते हैं इस तरह से। और ये वाला जो हिस्सा है, इसे हम अगर ध्यान से देखें तो लगता है ये चिड़िया की जो है ये चोंच जैसी लगती है, जिसे जिसे हम बीक कहेंगे। देखिए लग रहा है ना जैसे कोई चिड़िया हो। और ये रहा पूरा प्लांट। और यहाँ से कई सारे और भी जैसे स्टॉक से निकल रहे हैं। ये देखिए, इसे हम स्टॉक कहेंगे। तो अभी मुझे ठीक से इसकी जानकारी नहीं है, ये इसके पत्ते होंगे या फिर फिर से फूलों का ही कोई नया स्टॉक होगा। तो रेनी सीज़न में हम देखेंगे इसमें और भी अच्छी ग्रोथ आएगी। और कुछ फूलों से मिलवा दूं। ये एक मेरा दस इंच का पॉट है जिसमें पीले रंग वाला ये टिकोमा लगा है, जिसे मैंने पूरी तरह से अच्छे से कट कर दिया था। पूरे प्लांट को मैंने बिल्कुल ट्रिम कर दिया था। देखिए बहुत नई नई ग्रोथ आई है और कई सारे फूलों के इनमें बंच आने वाले हैं। ये खिल गया है, बहुत ही प्यारा इसका रंग है। तो आपके गार्डन में एक हमेशा फूल देने वाला, जो पक्का रहने वाला ये टिकोमा प्लांट भी बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके बाद ये कैलेंचो, बस ये जा, जाने को है। ये मेरा पिछले साल का हाइब्रिड कैलेंचो है। इसके बाद ये है एलिफेंट फुट और कई सारे पक्के पक्के पौधे जो सेकुलेंट में आते हैं। ये आ, रूबी नेकलेस का प्लांट है जिसे मैंने कई सारे कटिंग से तैयार कर लिया है, कई सारे गमलों में लगा है। फूल इस बार आपने मेरे गार्डन में ना के बराबर ही देखा होगा। काफ़ी टाइम के बाद ये मैंने सेकंड वीडियो आज आपसे शेयर कर रही हूँ। ये गोडेशिया है और भी है मेरे पास, जैसे लाइट पिंक है और वाइट में भी है। इन फूलों को आप ज़रूर ज़रूर सर्दियों में ग्रो करें। ये ज़ैनाडू है, कुछ यहाँ पर बड़े पत्तों वाला ये मनी प्लांट है और ये है टर्टल वाइन। और एक ये पॉट ये मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इन सभी को मैंने छोटे-छोटे इस तरह के चार या पाँच इंच वाले पॉट में कटिंग से लगाते ही रहती हूँ। ये आपको मेरे नर्सरी में भी मिल जाएगा।
तो नर्सरी की वीडियो भी बहुत जल्दी शेयर करूँगी आपसे। बहुत गर्मी हो गई है। और ये छोटी सी एक आइसक्रीम की छोटी सी पॉट में देखिए, इसमें मैंने एलिफेंट फुट लगाया है। ये काफ़ी मिलता जुलता है जेड प्लांट से। तो अमृतसर में अचानक से गर्मी हो गई है। सुबह के दस बजे का टाइम है और कम से कम भी यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो ट्वेंटी नाइन है इस टाइम। और ये एक मेरी है राखी बेल, इसे भी बिल्कुल ये सूखी सूखी डंडियाँ जैसी ही रह गई थी। अब देखिए कोमल कोमल बहुत प्यारी प्यारी पत्तियाँ इनमें अच्छी तरह से ग्रो हो गई हैं। तो ये जो मौसम होता है मार्च का महीना, इनमें बहुत सारी ग्रोथ होती है नई नई प्लांट्स में। जो ख़राब जो हो गई हैं उन्हें आप कट कर दीजिए। और भी है मेरे पास ये रूबी नेकलेस। तो ये शाम के वक्त बहुत ज़्यादा धूप में रहने से ये गुलाब की पत्तियाँ एकदम से जल गई हैं। बहुत अच्छे गुलाब खिले थे इसमें और इस तरफ से दिखा देती हूँ। ये जो हमारा सेंटर पीस था, दरअसल ये मैं दिखाना नहीं चाहती हूँ अभी, लेकिन चलिए दिखा ही देती हूँ। यहाँ पर सर्दियों में जो लगे थे मेरे पास ये क्रिसांथेमम, इन सभी को मैंने अच्छे से कट कर दिया है। जो भी पुराने फूल हमारे हो गए थे उन सभी को मैंने कट कर दिया है। प्लांट में फिर से देखिए बहुत अच्छी ग्रोथ आ गई है और बहुत सारी तो नई नई कलियाँ भी आ गई हैं। अभी मुझे ये सभी अच्छी तरह से रेडी करना है, नया सेटअप करना है, लेकिन गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। ये हमारा एक स्टार फाइकस, ये देखिए, ये तो टर्टल वाइन है, बहुत बहुत इसकी अपने आप ही ग्रोथ हो जाती है मौसम के आते ही। जितनी ज़्यादा ये छाँव में रहेंगे ये इसी तरह से भर भर के इनकी ग्रोथ हो जाएगी। और ये कुछ पॉट है, यहाँ पर मैंने धनिया, ये जो पालक है, ये सभी को मैंने इनके सीड्स डाले थे, बहुत अच्छी ग्रोथ हो गई। और ये क्रिसांथेमम देखिए कितने अच्छे हरे भरे हैं। और ये बेबी सनरोज़, ये हमारा मदर प्लांट है, इनमें से मैंने बहुत बहुत कटिंग्स निकाली, काफ़ी सारी मैं यहाँ से अपनी नर्सरी में भी दे चुकी हूँ। तो इस तरह से आज एक छोटी वीडियो आपसे मैंने शेयर किया है दोस्तों। आप सभी प्लीज़ नाराज़ मत होना, बहुत जल्दी न्यू सेटअप लेकर आऊँगी। और ये हमारा मधुमालती है, ये भी मैंने पूरे बिल्कुल बिल्कुल सारा मैंने खाली कर दिया था।
तो अब देखिए कितनी अच्छी न्यू ग्रोथ आ गई है। प्लांट को ट्रिम करने से, उनमें कटिंग करने से बिल्कुल भी ना हिचकिचाएँ आप। जितनी ज़्यादा आप कटिंग्स करेंगे उतनी अच्छी ग्रोथ आएगी। ये कॉर्नर बस इसी तरह से है। एरोकेरिया के दो प्लांट रखे हैं मैंने। तो बस ये छोटे मोटे प्लांट्स ही अब मेरे पास हैं, जिन्हें मैं इन्हीं की देखभाल अभी मैं कर रही हूँ। अभी मैंने ग्रीन नेट भी नहीं लगाया है, ये भी लगाना है मुझे, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, टेम्परेचर बहुत दिनों दिन हाई होता जा रहा है। और गर्मियों वाले सभी जो पौधों की सैपलिंग है, जो बेबी प्लांट है, वो सभी नर्सरी में आ गया है। नर्सरी से भी बहुत जल्दी मैं वीडियो आप सभी से शेयर करूँगी। ये टर्टल वाइन बहुत सारे, ये बस थोड़े से भी हों तो बहुत ज़्यादा ये भर भर कर इनकी ग्रोथ हो जाती है। और दोस्तों, कुछ टाइम के लिए मैंने ऑनलाइन जो प्लांट्स थे वो नहीं भेज रही थी। आप सभी जो भी प्लांट्स लेना चाहे आप नीचे दिए हुए नंबर पर आप मैसेज करें। फ्यूचर प्लांट की भी बहुत ज़्यादा डिमांड है, वो प्लांट भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, सेकंड पार्ट लेकर जल्दी ही आऊँगी। Bye bye, take care, happy gardening. और फ्रेंड्स, ये फ्यूशिया का प्लांट है जिनमें सभी में अभी बड स्टार्ट हो गया है, तो आप इस नंबर पर ऑर्डर अपना बुक कर सकते हैं।